बीता सप्ताह शेयर बाजार में टाटा ग्रुप के नाम रहा है, क्योंकि टाटा समूह द्वारा लॉन्च किया गया सालों बाद आईपीओ ने मार्केट में खूब तहलका मचाया। पर वहीं कई सारी ऐसी कंपनियां भी हैं जिन्होंने अपने निवेशकों के मुनाफे के लिए Dividend और बोनस शेयर जैसी कई सुविधाओं का ऐलान किया है। और इस महीने की आखिरी सप्ताह में ये कंपनियां अपने पोजिशनल निवेशकों को Dividend और बोनस शेयर बांटने वाली है। Dividend and bonus share stock. आज हम आपको लगभग चार कंपनियों के बारे में बताने वाले हैं, जिनमें से करीब तीन कंपनियां आपको हर एक शेयर पर Dividend राशि प्रदान करने वाली है। वही एक कंपनी आपको बोनस शेयर की सुविधा देने वाली है। और रिकॉर्ड डेट की बात करें तो कल के दिन को ही इन सारी कंपनियों ने Dividend और बोनस शेयर का रिकॉर्ड डेट सुनिश्चित किया है। तो चलिए बताते हैं आपको उन कंपनियों के बारे में। मिल्क फूड लिमिटेड, यह एक मिड कैप कंपनी है जिसका शेयर की कीमत लगभग छह सौ उन्नीस रुपये चल रही है और इस कंपनी के निवेशकों को हर एक शेयर पर लगभग दो दशमलव पाँच रुपये का Dividend मिलेगा और इसका रिकॉर्ड डेट भी 28 नवंबर को ही सुनिश्चित किया गया है। विराम सिक्योरिटीज लिमिटेड, यह एक पेनी स्टॉक है और वर्तमान में कंपनी का स्टॉक लगभग आठ रुपये पर कारोबार कर रहा है। इसमें कंपनी ने 50 पैसे का Dividend हर एक शेयर पर देने का फैसला किया है और रिकॉर्ड डेट की बात करें तो 28 नवंबर 2023 को निवेशकों को ये Dividend मिलेगा। टालब्रॉस ऑटोमोटिव कंपोनेंट्स लिमिटेड, यह एक ऑटोमोबाइल सेक्टर की कंपनी है। इसका शेयर थोड़ी गिरावट के साथ लगभग तीन सौ सात रुपये पर ट्रेड कर रहा है और यह कंपनी निवेशकों को 28 नवंबर के दिन प्रति शेयर पर लगभग शून्य दशमलव दो रुपये का अंतरिम Dividend देगी। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।